प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने NCMC लॉंच किया है NCMC यानि National Common Mobility Card क्या है ये कार्ड? क्यूं आपको खरीदना चाहिए ये कार्ड? और क्या-क्या फाइदे हैं इस कार्ड के आपको बताएंगे इस विडियो में और एक लाइन में कहें तो इतने सारे कार्ड की अब आपको ज़रूरत नहीं है एक ही कार्ड से सारा काम होगा आप देखनों ये टेक टक, मैं हूँ शुती शार्मा प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने NCMC यानि National Common Mobility Card लॉंच किया है ये कार्ड होगा एक ट्रावल कार्ड जिससे की आप कहीं भी भारत में ट्रावल कर सकते हैं और एक ही कार्ड से आप पेमिंट कर पाएंगे इस कार्ड को आप इस्तमाल कर पाएंगे पार्किंग की पेमिंट करने के लिए टोल टाक्स पे या फिर मेट्रो में भी ये एक ही कार्ड से सभी जगे पेमिंट होगी इस कार्ड का नाम दिया गया है One Nation One Card यानि आप भारत में कहीं भी हो एक ही कार्ड से आप सभी जगे पेमिंट कर सकते हैं ट्रावल ही नहीं सिरफ आप अगर किसी रीटेल शॉप में शॉपिंग कर रहे हैं या आपको एटीम से पैसे निकालने हैं तो भी आप इस कार्ड का इस्तिमाल कर सकते हैं तो सभी कामों के लिए अब एक ही कार्ड होगा One Nation One Card के नाम से हाली में एहमदाबाद में मेट्रो की शुरुआत हुई और वहीं पे इस कार्ड की घोशना भी हुई और वहीं ये लाउंच भी किया गया सबसे पहले और आपको पता दें ये कार्ड रूपे पे चलेगा और कई बार ऐसा होता है कि आप मेट्रो में ट्रावल कर रहे हैं बस में ट्रावल कर रहे हैं तो चेंज नहीं होती है तो अब आपको change की चिंता करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको ये card लेना है, इसकी through payment करना है और जो balance है आपका वो आपके पास रहेगा, बाकी जतना भी आपका किराया है वो charge हो जाएगा वहीं आपको बता दें कि अभी जो card जाते तर इस्तमाल हो रहे थे, वो तो भारत के भार की technology का इस्तमाल हो रहा था भार के cards थे जो भारत में इस्तमाल किये जा रहे थे, या फिर card या फिर technology लेकिन आप बता दें आपको कि ये make in India तर्ज पे card बनाया गया है और ये भारत में ही बनी technology इसमें इस्तमाल की जा रही है और ये card आप भारत में कहीं भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपने card दिल्ली में बनाया है फर्स कीजिए तो आप केरला में travel कर रहे हैं तो वहाँ पे भी ये card आप यूज करके इसमें जो charges हैं वो दे सकते हैं महाँ पे भी आप हो या travel के लिए या shopping के लिए अगर आपको ATM से पैसे निकालने हैं तो भी वही stored value card पर support करती है offline transaction जो travel needs को minimal financial risk के साथ लाती है यानि ये card support करता है operator specific applications भी जैसे monthly passes season tickets और बहुत कुछ और क्या क्या कर सकते हैं आप इस card से और कहां से मिल सकता है आपको card या आपको पूरी जानकारी हम आपको देते हैं सबसे पहले आपको बता दें कि ये card रूपे debit या credit card के जैसा ही है जो bank से issue होगा ये debit और credit card या prepaid card की तरह ही है contactless card है जैसे metro rail card होता है आप किसी भी bank से संपर्ग कर सकते हैं रूपे card खरीदने के लिए और उसमें होना चाहिए NCMC support यानि national common mobility का support होना चाहिए उस card में वहीं आपको बता दें कि ये जो card है 25 से भी जादा banks के पास है और आप वहाँ से ले सकते हैं जैसे SBI और PNB वहीं आपको बता दें कि ये जो card है आप ATM payment bank से भी issue करा सकते हैं ये make in India card है और पूरी technology जो है भारत में ही बनी है वहीं आपको बता दें कि इसमें ATM पर use करने पर 5% cash back है और 10% cash back है किसी merchant outlet पर आप अगर इसे इसे इस्तिमाल करते हैं जब आप कहीं बाहर ट्रावल कर रहे हैं तो वन नेशन वन कार्ड अब शुरू ही हो गया है तो हम आपसे कहेंगे कि आप भी अपना एक कार्ड बनवा ले ताकि आपको ट्रावल में पूरी सहूलियत हो और इतने सारे कार्ड जैसा बताया आपको इस्तिमाल करने की ज़ुरत नहीं है एक ही कार्ड से आपका पूरा काम हो जाएगा वन नेशन वन कार्ड आप किस तरहें ले सकते हैं खरीच सकते हैं और क्या क्या होगा इससे आपको इस वीडियो में बताया और कुछ जानना चाहते हैं तो कॉमें सेक्शन में लिखें और माई चाले को सब्स्क्राइब ज़रूर करें